आज के हमारी यह स्टोरी है व्राइटर एक प्रीस्ट और एक लॉन्ट्री गर लिखी है व्राइटर जो असाइलम में था वह हमेशा अड़र स्टोरीज लिखता था उसकी स्टोरीज की वज़े से बहुत सारी चीज़े कॉंप्लिकेट होती है यह हम इस मूवी में जानेंगे हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको क्विल्ज यह 2000 की एक हॉलिवड मूवी एक्स्प्लिन करने वालों अगर आपको वीड़ा चलगता है तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट जरू कर दीजएगा अब बीना किसी दरीके एक्स्प्लिंशन स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट ह जर्य अपनी राइटिंग वर्ल में भेशता रहता है सबसे चुपते चुपाते मार्की की राइटिंग मैडलिंग जाकर बाहर देकर आती है वहाँ पर एक हॉस्राइडर पब्लीशिंग कंपनी से उसका हमेशा वेट करता है यह उसे फ्लेट कर रहा था उसने उसका नाम भ किया खुस्सा हो जाता है उसने सारे कौपी जलाने के लिए पर उसके व seguinte कि अगर हम उसे इस तरीके से माड़ ढलेंगे तो हिस्तरी में वह लीजन की तरह जाना जायेगा हमうसे मार नहीं सकते तो इससवाज़े से मार्की की जान बज गई इस पर कुछ ना कुछ तो करने के लिए उन्हें टॉर्चर करता रहता है अब यही चीज मारकी के साथ भी होगी नेकसिन में मैडलीन को प्रीस्ट लिखना पढ़ना सिखा रहा था एक्च्वल में मैडलीन प्रीस्ट को बहुत ही लाइक करती है पर प्रीस्ट इस पर ज़्यादा ध्यान नहीं देता मार मार्की के बुक्स से जो भी सेल हुआ था इसके थोड़े पैसे उसने मैडलीन को दे दिये मैडलीन कहती है तुम्हारी पॉब्लिशर को तुमसे और भी बूखस चाहिए मारकी ने कहा कि मैंने और एक स्टोरी लिखी हुई है पर अगर तुम्हें चाहिए तुम्हें prize pay करनी पड़ेगी, अफ् ze करीत, इसी तरीके से, एग एग पेज मैडलीन उसे ले रही थी, तबहोँ वहाँ प्रीस्ट आ गया, प्रीस्ट उसे जाने के लिए कहता है, प्रीस्ट उसे समझाता है, कि मारकी से मिलने के अलावा, तुम मेरे पास confession के लिए आ सकती हो यह उसके लिए सही नहीं प्रीस ने फिर मारकी को भी समझाया कि वर्ल में बहुत सारी चीज़े है अच्छी अच्छी चीज़े है जिसके बारे में तुम लिख सकती हो मारकी को यह बात समझ भी नहीं आती वो कहता है इस जो चीज़ हम सब को जिन्दा रखती है जनरेशन से चलती आ रही है उनी चीज़ों के बारे में मिलिखता हो इसमें कुछ भी गलत नहीं इसके बाद हम देखते है कि मारकी को ट्रीट करने के लिए असालम में डॉक्टर पहुच चुका था डॉक्टर आकर प्रीस से मिलता है कहता है मेहा सिर्फ as a formality हो कोई भी ब्रॉलम आई तुमें इसे solve करूंगा डॉक्टर को मारकी की हिस्ट्री के बारे में पता था वो जब यंग था तो उसने murder किया था वो पागलो जैसी बाते करता है तो इसी वज़े से उसे asylum में डाल दिया गया है प्रीस्ट को question आता है कि इस डॉक्टर को या भेजा क्यों कया डॉक्टर ने प्रीस से का तुम्हारे मारकी की story kingdom में बहुत ही famous हो गई थी king ने खुद उसे ilाज करने के लिए भेजा हुआ है डॉक्टर ने प्रीस्ट को दिखाया कि किस तरीके से वो मारकी को torture करेगा वो इतना torture होगा कि सिर्फ writing के thoughts से भी वो डरने लग जाएगा प्रीस्ट को ऐसा बहुत ही गलत लगता है उसने का कि मैं खुद मारकी से बात करूँगा वो मान जाएगा अब इसके बाद कुछ भी नहीं लिखेगा प्रीस्ट समझता था कि मारकी के मन में जो भी है अगर इसके बारे में लिखेगा तो शायद cure हो सकता है पर इस पर अब कोई भी option नहीं है वो जाकर मारकी से बात करता है उसे फिर से समझाने की कोशिश करता है मारकी इस बार भी माना नहीं प्रीस्ट ने डॉक्टर से कह दिया कि मारकी मान चुका है अब वो कुछ भी नहीं लिखेगा प्रीस्ट नहीं चाहता था कि मारकी टॉर्चर हो इसलिए उसने डॉक्टर से जूट कह दिया कि मार्की अब कुछ भी नहीं लिखेगा मार्की ने भी इस पर बहुत सोचा इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि डॉक्टर एक और्फन लड़की को लेने के लिए आया अब वो उसके साथ शादी करने वाला था इस लड़की का नाम था सीमोन चर्ज की नन ने सीमोन का बच्पन से खैल रखा था उसे कहती है कि अब तुम्हारी शादी होगी तुम्हें यहां नहीं रहना पड़ेगा वरना तुम्हें भी नन बनना पड़ता तुम बहुत ही लगी हो जो डॉक्टर के साथ जा रही हो सीमोन सिर्फ एक टीनेजर है और डॉक्टर का एज बहुत ही जादा है पर फिर भी उसे करना बढ़ता है उसे लगा कि वो सिर्फ एक केज से दुसरे केज में जा रही है सीमोन को बुक्स पढ़ने का बहुत शोक था उसे वर्ल्ड का जो भी नौलेज आया था उसने सारी चीज़े डारेक्ट किये और यह बहुत ही वल्लगर प्ले था डॉक्टर सीमोन को लेकर एक प्ले देखने के लिए आया पर यह वल्लगर था इसलिए सीमोन को उसने जाने के लिए कहा सारे लोग एक प्ले देख रहे थे तो यह सब नहीं होता, मार्की की खिलाफ इन्हें एक्षेन लेनी पड़ेगी, प्रीस चाहता तो नहीं था, पर जाकर उसने मार्की का पेंड पेजस ले लिए, इन फेज़र के बेंज को क्विल्स कहा जाता था, तो इसी वज़े से इस मूवी का नाम है क्विल्स, मार्की प् कोशिश करती है, तुम ऐसी चीज़े लिखा मत करो, मार्की कोई बात समझ में नहीं आती, उस पर गुस्ता हो गया, वो कहता है कि मेरे लिए पेंड और पेपर लेकर आओ, उसकी वाइफ ने कहा, सिर्फ तुम ही केज में नहीं हो, मैं जब भी बहार जाती हूँ, तो सब ल इलाज करती है, उसे इतनी तकलिफ दीजिए, कि वो फिर से कुछ भी कर ना पाए, डॉक्टर कहता है, हमारे असायलाम के बास इतने पैसे नहीं, कि हम उसका सही से इलाज कर पाए, उसका तुम क्या करती हो, वाइफ कहती है, कि वो डर्टी मनी है, मैं उसे हाथ नहीं लगा सकते हैं डॉक्टर ने का कि वही वैसे तुम मुझे देतो उन्हीं पैसों से मैं उसे टॉर्चर करूंगा मार्की की वाइफ को भी प्लान अच्छा लगा उसे रिग्रेट इस बात की थी एक बार उसने भी मार्की से प्यार किया था मार्की कुछ भी लिख नहीं पारा तो इस से पेपर में लिख देती है जब वह इसे लिख रही थी तो उसकी मदर भी इसमें इंट्रेस्टेड होके उसकी मदर ब्लाइंड है तो उसे यही चीजर बहुत मार्की पर अब बहुत गुस्सा हो चुका था वो जाकर उसके रूम से सारी चीज़े अब निकाल कर लाता है मार्की कुछ लिख सके है ऐसा उसके पास अब कुछ भी नहीं इससे के पैरलल में हम डॉक्टर की वाइफ सीमोन को मार्केट में आया हुआ देख सकते है वहाँ पर जाकर वो मार्की की बुक बाहि करकर लाती है वो इसमें बहुत ज़्यादा इंटरस्टेट थी मार्की फिर से डिस्टब होने लग गया योग कुछ भी लिख नहीं पा रहा उसे एक काज का टुकड़ा मिला जिसे वो अपना बलर्ड निकालता है और सारी स्टोरी उसने अपने कपड़ों पर लिखती जब मैडली ने इसम देखा तो बहुत ही इंप्रेस्ट होगी पर डॉक्टर को जब पता जलता है तो बहुत ज़्यादा गुस्सा हो गया प्रीस जाकर अब मार्की के कपड़े भी लेकर आता है प्रीस ने मार्की को सुधारने का बहुत राय किया था यह सब करते होए उसे धकलिव हो रही थी मैडलीन मार्की को सपोर्ट कर दिये तो इस वज़े से उसे पनीशमेंट दी जा रही थी सब लोगों के सामने उसे कोडे मारे जा रहे थे प्रीस ने देखा और जाकर मैडलीन को बचा लिया कहा कि अगर किसे को पनीश करना है तो मुझे कीजिए डॉक्टर प्रीस को छोड़ देता है प्रीस ने फिर मैडलीन से बात की उसने पूचा तुम्हें इन सब स्टोरीस में क्यों इंट्रेस्ट है मैंने तुम्हें रीड करना सिखाया तुम्हें अच्छे नॉल्स रीड करने चाहिए थे मैडलीन कहती है कि मैं दीन बर बहुत काम करती हूँ और फिर मुझे ज़्यादा कुछ भी इंट्रेस्ट नहीं होता मारकी की स्टोरीस सबसे इंट्रेस्टिंग होती है और यही पढ़ना उसे अच्छा लगता है डॉक्टर के साथ काम करने वाला एक असिस्टन था यह यंग है और सिमोन को पसन आता है वो से बुछती है क्या तुम बुक्स पढ़ते हो उसने फिर मारकी की बुक उसे दिखाए असिस्टन यह देखकर बहुत ही सप्राइस था जो से कहता है सिर्फ पढ़ने से कुछ भी नहीं होता तुमारे एज में यह प्रैक्टिकल करना चाहिए सिमोन ने का मुझे टीचर की जरूरत है इसके बाद इन दोनों का अफेर स्टार्ट हो गया था नेकसिन में हम देखते है प्रिस्ट ने अब डिसाइड किया है कि मैडलीन को कही दूर भेज देगा मैडलीन यहां से दूर जाना नहीं चाहती थी वो रात में प्रिस्ट के पास आई कहती है कि मैं किसी से प्यार करती हूँ और मैं उसे दूर नहीं जाना चाहती है प्रिस्ट कहता है तुम मार किसे प्यार करती हो मैडलीन ने कहा तुम मेरी मदर से भी अंदे हो मैं तुम से प्यार करती हूँ यह कहिकर उसने उसे किस कर लिया पर प्रिस्ट उसे दूर करता है प्रिस्ट कहता है कि मैं भी तुमसे प्यार करता हूँ पर उस तरीके से नहीं एज यूमन बींग यह सब चीजे करना उसे अलावड नहीं था मैडलीन इस बात से बहुत हर्ट हो गए इसके बाद नेकसिन में हम देखते है कि सीमोन और डॉक्टर का असिस्टन यह दोनों इस दूसरे के प्यार में थे डॉक्टर को चेड़ाने वाला एक लेटर लिख कर यह दोनों यहां से भाग जाते है जब डॉक्टर को लेटर मिला तो बहुत जादा गुसा हो गया सीमोन के रूम में जाकर वो सारी चीज़े चेक करता है और इसमें उसे मारकी का नॉवल मिला अब सारा गुसा हो मारकी को टॉर्जर करकर निकाल रहा था ओवर दर टाइम टॉर्जर की वज़े से मारकी तूट चुका था मैडलीन उससे मिल रात में उस्टोरी अपने नेवर की रूम में सुनाता है यह पेशन दुसरे पेशन को सुनाता है इसी तरीके से ट्रैवल करते करते हैं यह फाइनली स्टोरी मैडलिन के पास पोंच ती और मैडलीन यह सब लिक रही थी यह स्टोरी बताते हुए मारकी कुछ गया तो एक पेशन अपनी कैंडल लेकर उसी की बेड को आग लगा देता है वो हेल्प के लिए जिल्ला ने लग गया तभी सब गार्ड वहाँ पर पहुचे सब लोग को फ्री कर दिया गया था स्टोरी सुनकर सब लोग बहुत एकसाइट हो गए थे प्रिवेसली जिस पेशन ने मैडलीन को मार डाला था वो इस हालत में उसे देखकर बहुत रोता है जब सारी चीज़े कंट्रोल में आई तो डॉक्टर ने प्रीस से बात की कहा कि यह सब मार्गी की स्टोरी की वज़े से हुआ है तुमने उसे सही से कंट्रोल नहीं किया तुम भी इसके लिए जिमे क्टन्स हूआ इसमें मेरी कोई भी गल्ती नहीं वो दिखा रहा था कि उसे कुछ भी फरक नहीं पड़ता प्रिस्ट को मालूम है कि मैडलीन से वो प्यार करता था वो कहता है कि मैडलीन तुम्हारे पास इतनी बार आए पर कभी भी तुमने उसे जबर्दस्ति नहीं कि तो डॉक्टर है सुनकर इंप्रेश था, उसे बुछता है क्या तुम आज राज सही से सो पाऊगे, प्रिस्ट ने कहा कि मैं कभी भी नहीं सो पाऊंगा, परे करना जरूरी था, रात में प्रिस्ट ने अपने आप कोई पनिस्ट किया, उसे सपना आता है कि मैडलीन अभी भी सिंदा है, उसके साथ वो इंटिमेट हो रहा है, इस सपने की वज़े से वो बहुत जादा डिस्टब हो गया था, रात में फिर से प्रिस्ट को बुलाया क्या, मारिकी ने अपने वेस्ट से पूरे वाल्स पर स्टोरी लिग दी थी, वो बहुत ही पेन में था और अब मर रह प्रिस्ट के लैप में ही उसकी डेथ हो जाती है, प्रिस्ट को बहुत बुरा लगा, प्रिस्ट बहुत रोया, प्रिस्ट उसे कहता है, तुम्हारी डेथ ऐसे वेस्ट नी जाएगी, अब इसके बास स्टोरी में थोड़ा टाइम गुजर चुका है, अब हम देखते हैं, इ जो भी स्टोरीज थी ये सारी डॉक्टर अब पॉप्लिश कर रहा था मार्की की स्टोरीज की वज़े से इस होस्पिटर को बहुत नुकसान हुआ है इसके रिपेरिंग के लिए जो भी पैसे लगेंगे ये मार्की के बुक सेल करकर ही वो ले लेगा ये सीन हमें वर्ल्ड का बहुत ही ट्विस्टेट पॉइंट ऑफ यू दिखाता है इसके बाद डॉक्टर न्यू प्रिस्ट को सब जगा दिखा रहा था इसमें हम देखते हैं कि हमारा ओल्ड प्रिस्ट अब पागल बन चुका था जो भी उसके साथ हुआ तो इस वज़े से अपना कॉंट्र उसने खो दिया जिस तरीके से मार के स्टोरी लिखता था उसी तरीके से वो भी स्टोरी लिखने लग गया वो कुछ लिख ना पाए तो डॉक्टर ने उसके भी पेन और वेपर ले लिये थे वो डॉक्टर से रिक्वेस्ट करता है पर डॉक्टर उसे इन और करके चला गया अब म मार्की की तरह stories लेखना start कर देता है और यही पर यह movie end हो जाती है यह आज क्या हमारी story क्या सही क्या कलग इन सब चीजों को बहुत दिट्विस्टेड वेव में present करती है हम इसके अलग-अलग meaning निकाल सकते तो आज का वीडियो हम यही गतम करते अगर आपको explanation अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी movies लेकर आते रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर दीजे और bell notification icon दोने मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नेमोई के साथ तब तके लिए thank you और आप अपने आपका खैल रखिया ान कर दीजे कर डत्राम से रखियो कोई मार समी कर दो खीजेगा कर दिए अ. घु vorher झाल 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 झाल